पाकिस्तान ने बढ़िया बॉलिंग करी। पाकिस्तान का आपको बॉलिंग की तरफ दिखा देते हैं कि पाकिस्तान की बॉलिंग किस तरीके से रही। शाहीन अफरीदी ने 9 ओवर में 3 विकेट लिए, 23 रन देकर इकोनॉमी 2.55 की रही और इसी के साथ Shaheen Afridi joint highest wicket taker भी बन गए हैं एडम जैम्पा के साथ इस world cup में 16 विकेट ले चुके हैं। पर अभी स्कोर कार्ड मतलब जो आपको ग्राफिक्स में दिखा रहे हैं हम, हारिस राउफ ने अच्छी बॉलिंग
बॉलिंग कार्ड।
हारिस राउफ ने भी भाई आज 8 ओवर के अंदर 2 विकेट इन्होंने भी निकाली, 36 रन दिए 4.5 की इकोनॉमी के साथ।
करी।
तो राउफ भी भाई तेज तरार बॉल डाल रहे हैं।
लेकिन उसामा मीर जो आए हैं भैया, 10 ओवर इन्होंने डाले, 1 विकेट लिया, 66 रन इन्होंने दे दिए, तो कुछ खास कंट्रीब्यूट नहीं कर पाए। लेकिन उसामा मीर का सबसे बढ़िया कंट्रीब्यूशन रहा ऑस्ट्रेलिया के मैच में, जहां कैच छोड़ दिया और वार्नर सेंचुरी बना गए।
पर मोहम्मद वसीम जूनियर, इन्होंने बढ़िया बॉलिंग करी।
<laughs> मोहम्मद वसीम
मोहम्मद वसीम जूनियर आए हैं जब से, तो टीम में थोड़ी सी फास्ट बॉलिंग थोड़ी सी बेटर दिख रही है। 8 ओवर 1 बॉल इन्होंने डाली, आज इन्होंने भी 3 विकेट लिए 31 रन देकर 3.79 की इकोनॉमी के साथ। तो मोहम्मद वसीम ने बढ़िया बॉलिंग करी। लेकिन फिर
चचा
चाचा इफ्तिखार अहमद ने बॉल करी, 10 ओवर डाले उन्होंने, 44 रन दिए, मात्र 1 विकेट लिया, इकोनॉमिकल रहे, लेकिन कोई खास कंट्रीब्यूशन इसे काउंट नहीं किया जा सकता है।
पर मजे की बात यह है कि इफ्तिखार अहमद जो हैं वो भाई ओपन कर रहे हैं बॉलिंग को शाहीन शाह अफरीदी के साथ।
भाई आप समझ नहीं रहे हो, जब उनको बोला गया ना babar azam को कि आपके ideas out of the box नहीं है, उन्होंने कहा ऐसा क्या करूं मैं कि सब बोले
हाँ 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 हाँ,
चचा
कि कुछ ऐसे हो जाए, ऐसा
जो आउट ऑफ एज प्लेयर को खिला देता हूं।
चचा सुनो, आप बॉल डालो
कुछ कर देता हूं जो किसी ने एक्सपेक्ट नहीं किया होगा।
हाँ
फास्ट बॉलर से नई बॉल को खिलाना ना, स्पिनिंग पिच है ना, मैं फिर भी स्पिन कराऊंगा ताकि ओपनिंग ओवर आए और लोग बोले बढ़िया है।
हाँ, उन्होंने बॉल दे दी चचा को, चचा ने चमकाकर वापस कर दी। बोले नहीं चमकाकर वापस नहीं करनी है, तू ही पहला हो, तू ही दूसरा ओवर डाल रहा
डालो।
नहीं नहीं नहीं, रिस्पेक्ट, चचा हैं आप,
है। हाँ हाँ अच्छा हाँ
चचा है आप करके बात कर,
नहीं
हाँ, आप करके बात करेंगे।
इत्मीनान से। चाहे भाई चाहे बॉल डाल ले स्ट्राइक पे, चाहे और चाहे मिडल ऑर्डर, जितना मर्जी संभाल ले इफ्तिखार, पाकिस्तान सेमीज की रेस से होनी है बाहर।
वाह,
बिल्कुल पाकिस्तान सेमीज की रेस से ऐलान कर रहे हो तो
ये ऐलान कर रहा है यहां पे लड़का हमारा,
बाहर हो आप। हाँ है ना,
ये बढ़िया बात आप बता रहे हो। आपने पहले चश्मा पहनकर दिखाया कि आप दिखाई नहीं दे रहे हो, फिर आपने यहां पर ऐलान कर दिया है कि पाकिस्तान बाहर हो
हाँ।
क्लैरिटी आ गई ना
गया
लेकिन
चश्मा हटाते ही।
है।
ऐलान सिर्फ एक ही टीम का हुआ है, वो है बांग्लादेश।
वो बांग्लादेश भाई,
5 बारी वो खेल चुके हैं, 5वां world cup खेल रहे हैं अपना शाकिब अल हसन।
हाँ,
वाह जी वाह।
हाँ 2007, 11, 15, 19, 23, हर बार।
लेकिन आज बांग्लादेश ऑफिशियली इस world cup से बाहर होने वाली पहली टीम बन गई है। पाकिस्तान और इंग्लैंड भी बाहर हैं, ये हम आपको अनऑफिशियली बता रहे हैं, लेकिन ऑफिशियली अगर बिल्कुल कोई टीम बाहर हो चुकी है तो वो है बांग्लादेश की टीम, क्योंकि बांग्लादेश की टीम अगर अपने अब सारे मैच भी जीत जाती है तो भी वो 6 पॉइंट्स पर पहुंचेंगे, जबकि जो टॉप 4 की टीम है वो 8 पॉइंट्स या उससे ज्यादा पर ऑलरेडी बैठी हुई है।
हाँ खुफिया इंफॉर्मेशन।
क्या क्या?
पर आप मजे की बात देख रहे हो कि बांग्लादेश बाहर हो चुकी है, लेकिन अभी भी वो 10वें नंबर पे नहीं है।
हाँ,
हाँ
ओ हो,
<laughs> 10वें नंबर पे
लेकिन इसी के साथ पॉइंट्स टेबल दिखा देते हैं।
पॉइंट टेबल पे नजर डाल लेते हैं।
10वें नंबर की जगह पहले बात करते हैं नंबर 1 टीम से।
क्या बात है जी,
ओ मोटे कुशन पे बैठी
नंबर 1 कौन है?
टीम इंडिया,
हुई
टीम India, team Bharat, Rohit Sharma की कप्तानी में खेल रही टीम भारत ने 6 मैच में 6 जीत हासिल करके 12 पॉइंट्स कमा लिए हैं और नेट रन रेट में वो प्लस 1.40 के नेट रन रेट के साथ नंबर 1 पर बैठे हुए हैं।
वाह जी वाह।
नंबर 2 की कुर्सी पर कौन है?
दक्षिण अफ्रीका, साउथ अफ्रीका 6 मैच खेल चुकी है, 5 जीती है, सिर्फ एक हारी है नेदरलैंड से वो भी, और 10 पॉइंट्स के साथ प्लस 2.03 का नेट रन रेट। ये जीतते हैं तो यूं बड़े बड़े मार्जिन।
भाई। लेकिन ये टीम जो है न्यूजीलैंड भाई सबके दिल जीत रही थी। 6 मैच में 4 इन्होंने जीते हैं, 2 हारे हैं, बहुत बढ़िया कर रहे थे और एक मैच और जीत जाते जो ऑस्ट्रेलिया के खिलाफ होना था, बस रह गए 5 रनों से, वरना बहुत बढ़िया था।
आहा जरा से
उसके अलावा ऑस्ट्रेलिया का हमने नाम लिया, 6 मैच में ये लोग भी 4 जीत लेकर बैठे हुए हैं, 2 ये हारे हैं, 8 पॉइंट्स है न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया दोनों के, दोनों का नेट रन रेट पॉजिटिव है।
लेकिन न्यूजीलैंड और ऑस्ट्रेलिया इंपॉर्टेंट इसलिए हैं कि दोनों ही 8 पॉइंट्स पर बैठे हैं, सेम मैचेस से 6 मैच खेले हैं, 4 जीते 2 हारे। लेकिन यहां पर नंबर 5 पर पाकिस्तान दिखाई दे रहा है, 7 मैच के साथ 3 विक्ट्री 4 लॉस के साथ इनके टोटल पॉइंट्स हैं 6।
अचानक से
नेट रन रेट अभी भी नेगेटिव में है -0.02। और यहां से पाकिस्तान वाले उम्मीद कर रहे होंगे कि ये अगर इस पॉइंट्स टेबल में ऊपर बढ़ेंगे तो यहां पर ये टॉप 4 में आ सकते हैं, पर क्या आ पाएंगे या नहीं आ पाएंगे ये थोड़ी देर में बताएंगे, क्योंकि यहां पर जो बाद की जो 5 टीम है उनके बारे में भी जिक्र कर देते हैं।
जी।
अफगानिस्तान के भी उतने ही पॉइंट्स हैं जितने पाकिस्तान के हैं, जबकि इन्होंने एक मैच कम खेला है। अफगानिस्तान 6 मैच 3 जीत 3 हार और 6 पॉइंट्स के साथ ये नंबर 6 पर है। श्रीलंका नंबर 7 पर है, 6 मैच 2 जीत 4 हार के साथ 4 पॉइंट्स हैं इनके। नेदरलैंड्स के भी 6 मैच में 2 जीत 4 हार, इनके भी 4 पॉइंट्स हैं। और बांग्लादेश जो कि आज एलिमिनेट होने वाली पहला देश बना है, 7 मैच में 1 जीत 6 हार 2 पॉइंट्स है। और इंग्लैंड डिफेंडिंग चैंपियन जो कुछ नहीं डिफेंड कर पाया, ना अपनी इज्जत ना कुछ नहीं डिफेंड कर पाया, वो भी 6 मैच में 1 जीत और 5 हार के साथ 2 पॉइंट्स के साथ नंबर 10 पर बैठा हुआ है।
मत बोलो ना, लेकिन इंग्लैंड को मतलब नंबर 10 पर देख के फिर भी थोड़ा सा ना मतलब दिल को तसल्ली भी पहुंचती है काफी।
हाँ हाँ, सही हुआ इनके साथ,
अरे एरोगेंस
भाई
अंग्रेजों के साथ।
तो देख लो इनकी,
हाँ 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 हाँ
जिस हिसाब से 2019 में ये जीते थे ना, बाउंड्री काउंट पे जीत रहे हैं सुपर ओवर पे
देखा बेटा, यही कहते हैं कर्मा is a
हाँ, नहीं वो तो है ही, हाँ
बॉय।
you know.
हाँ, लेडी डॉग पर नहीं।
Zee News.